ओके अलो फ्रेंड किसे वह आप सब में वी सी और आप देख रहें Bounty Invest YouTube चैनल इस वीडियो में हम जो अफस्टोक का नया व्यू आया है उसके बारे में बात करेंगे जिसमें आपको ट्रेडिंग व्यू के फ्यूचर्स मिल रहे हैं तो देखते कैसे आप अपने नॉर्मल सबसे पहले मिल जाए तो अब हम आ चुके अफस्टोक के न्यू वर्जन के उपर तो पहले अगर ये न्यू वर्जन नहीं आ रहा है आप में तो इसको केसे लाए तो उसके लिए आपको URL में डालना है probita.aftok.com slash trading ऐसा आप URL डालोगे तो आपको ये वर्जन मिल जाएगा और इसकी link में क्या है कि description में भी डाल दूगा तो आपको कोई दिक्कत ना हो एक बार इस पे आजाने के बाद आपको इसा interface देखने को मिल गया तो इसमें हम क्या है वो देख लेते तो इधर आपकी panel आएगी जिसमें आपकी क्या है कि watch list रहेगी जो normal old में था वही है इधर ओके बाद में जो changes हुए वो इधर हुए आपको इधर क्या मिला एक chart बड़ा मिल गया है जो normal पहले था वो क्या था छोटा था उसमें क्या आ रहा था कि जो आपने पुराने trade लिये थी उसकी panel एक बड़ी से आ रहे थी जो छोटी भी नहीं हो रही थी मतलब hide भी नहीं हो तो इसमें क्या किया इसने आड़ करकी यह नीचे लगा देया है इस पर आप क्या कि क्लिक करोगे तो यह फिर से pop-up होके बड़ी हो जाएगी समझ गे तो इधर आपको इसा interface देखने को मिला गया है बाद में यह चार्ट में देखो थोड़ा क्या है कि इसने changes किये हुए य इधर मिनिट से कितने मिनिट का चार्ट आपको लगाना है बाद में व्यू से आप अगर कोई व्यू से करना चाहते तो वह इधर देखने को मिला गया बाद में डिस्प्ले में आपको क्या कों से candlestick यूज करनी है वह सब मिल जाएंगा बाद में इधर आपको इंडिकेट यह पूरा चार्ट एक new type में open हो जाएगा तो यह है कि आपको new type में open करना है तो इधर से कर सकते हो और बाद में है इसको trading view में convert करने का तरीका तो जो last में है switch to trading view उसपे click करेगा तो आपका यह चार्ट trading view में switch हो जाएगा तो इसमें आप अपने इसाब से चार्ट का background candlestick का color वो सब कुछ change कर सकते हो और इसमें के जो main है trading view का जो drawing tool है वो आप इसको भी use कर सकते हो तो इधर इसके सभी tools आ रहे है देखो यह line वगेरा खीचने तो इधर से आपके draw कर सकते हो उसके बाद है जो आपका gain calculator है फिबोनाच है वो सब इधर से draw कर सकते हो बाद में है आ अगर आप harmonics pattern यूज़ करते हो या तो yellow wave यूज़ करते हो तो वो भी इसके function मिल जाते है triangle वगेरा इधर से draw कर सकते हो अगर मान लेते कि आपको triangle करना है तो क्या करोगे ऐसे ऐसे करके आप triangle draw करोगे तो आपको क्या है कि इसमें ही सब option मिल जाते है trading view एक अच्छा platform है करोगे तो इधर से यह save करोगे तो आपको save का option मिल जा रहा है बाद में आप इसे इधर से load करके जो भी आपने save किया होगा वो आपको मिल जाएगा और इसके बाद आता है settings तो अगर मान लेते कि चार्ट में कुछ आपको changes करने मान लेते कि color combination change करना है background black करना है color जो है इस आता है snap तो मतलब आपको कोई भी चार्ट है आप किसी से share करना चाहते हो या social media पर क्या है कि upload करना चाहते हो तो इधर आपको क्या है कि snap का option मिलेगा जिस पे आप click करके क्या है कि यह chart का क्या है कि फोटो निकाल सकते हो बाद में वही है कि एक बड़ी tape में चाहिए वो सब कुछ बाद में इधर आपको क्या है कि नाम अगर आपको कोई दूसरा चार्ट चाहिए तो इधर से नाम लेकर आप shift कर सकते हो उसको उसके बाद five minutes जो लिखा है उसमें आपको time zone मिलगा कि कौन सा time आपको इसमें डालना है बाद में candlestick कौन सी use करने है उसका एक option मिल जात तो इसको आप add कर दोगे तो आपको चार्ट में दोनों साथ में चल जाएंगे और ये सभी चार्ट अगर line चार्ट में तो और better दीखेगा मान लेती कि आपको किसी एक sector का analysis करना है मान लेती कि आपको फार्मा sector के सभी stock का analysis करने तो आप क्या करोगे सभी stock के line chart इधर डाल तो आपको पता चलेगा किसका growth चल रहा है किसका क्या है कि downside चल रहा है तो आपको क्या मिल जाता है comparison मिल जाती है stock में technical analysis में तो ये भी एक बड़िया option है आपको इससे use करना चाहिए अगर आपको इसके बारे में पता है अगर इसको निकालना है तो simple है इधर से remove इसके लगाने वह आप इधर से लगा सकते हो और बाद में देखो इधर जो ये पेइनल है उसमें आपको इधर क्या है कि जो आपने वोचलिस्ट बनाए उसका जो भी आपको सीप्ट करना है कि माल लेते कि मेरे को दूसरी वोचलिस्ट में सीप्ट होना है मेरे को फेवरीट में स से वो करोगे तो वो स्टोक आ जाएंगे वो सब कुछ है अगर इसमें कोई स्टोक एड करने तो इधर से आप प्लस साइन पे क्लिक करके एड कर सकते हो तो इस वीडियो में हमने देखा कैसे आप अपने अफ्श्टोक एकाउंट को ट्रेडिंग व्यू एकाउंट में कर देना आप लाइक कोमेंट करोगे तब तो में मोटिवेशन मिलगा ओरे से वीडियो आगे लेकाएंगे तो प्लीज आरो लाइक कोमेंट एंट सब्सक्रेप कर देना चलिया मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक ले टटा गुडबाई जय हिन